अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे क्रिस्पी क्रंची इजी स्नैक्स chawal ki mathri और इसका क्रंच भी सुन सकते हैं आवाज़ को। इसके क्रंच से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसके टेस्ट को, इसको जर्नी में टी टाइम में एंजॉय कर सकते हैं। इस मटरी बनाने के लिए हम चार चम्मच रोस्टेड मूंगफली को लिया है और इसको हम क्रश कर लेते हैं। हमें कच्चा बच्चा क्रश कर लिया है और इनको साइड पे रख देंगे। जार में एक इंच अदरक, चार हरी मिर्च को डाल लेंगे तोड़ कर और इसको कच्चा बच्चा ब्लेंड कर लिया है, आप देख सकते हैं। मटरी बनाने के लिए यहाँ पे हमने कढ़ी में डेढ़ कप पानी डाल लेते हैं और पानी के साथ जाएंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, एक चम्मच जीरा, आप चाहे तो अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं और इसके अंदर क्रश करे हुए मूंगफली को ऐड करेंगे और तीन चम्मच चना दाल को इसको हम दो घंटे पहले ही भिगे के रखे हुए हैं और इसको भी डाल लेके इस ब्लेंड कर ली है मिर्ची का पेस्ट डाल लेते हैं और थोड़े सा करी पत्ता को हमने बारीक कट करके डाल लेंगे। ये सब डाले तक पानी को उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं। और इसके अंदर हम आटे को डाल लेते हैं, तेल डाल के तीन चम्मच तेल डालने के बाद इसके अंदर जाएंगे आटा। जिस कप से हमने पानी लिया है उसी कप से तीन कप आटे को डाल लेते हैं। आटा को डालने के फ्लेम को लो करके मिक्स कर लेते हैं। आटे को मिक्स कर लेते ही इसके अंदर फिर से दोबारा तीन चम्मच ऑयल को ऐड करेंगे। इसे आटे में टोटल हमने सिक्स चम्मच तक ऑयल डाल लिया है और इस ऑयल को भी मिक्स कर ले हम। फ्लेम को ऑफ कर देके टेन मिनट लीड रख के छोड़ देंगे। टेन मिनट के बाद हम बेसन में काट लेंगे इस आटे को और नीम गर्म रहने पर ही इसको गूंद लेते जाना है। हम डाले हुए आटा और पानी परफेक्ट रहेगा। आटा गूंदने के लिए आपको अगर कम पड़े तो आधा कप पानी को ऐड करते हुए गूंद ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमने गूंद लिया है आटे को और इसे गूंदे हुए आटे में हम दो हिस्से बनाएंगे और एक हिस्सा हम काट के पेड़े बना लेते हैं चिकना करके। बचा हुए हिस्से को हम बेसन में रख के लीड रख के छोड़ देते हैं। ऐसा करने से सूखता नहीं आटा। और इस आटे से हम चिकना कर लेके पेड़े बनाते हैं। इसका साइज़ छोटे छोटा रहना चाहिए, आप बड़े भी बना सकते हैं।
यहाँ पे देखिए हमने बना लिया है। इन पेड़ों का साइज़ इतना रहना चाहिए। अब सारे पेड़ों को हम इसी ही बेसन में रख देंगे और एक एक काटते हुए मटरी बनाएंगे। मटरी बनाने के लिए हमने पॉलीथीन कवर लिया है। इस कवर के ऊपर दो तीन ड्रॉप लगा के फैला देंगे और इसके ऊपर हम इस पेड़े को रख लेंगे। दूसरे साइड कवर को हम इस पेड़े पर फोल्ड कर देंगे। इसे चॉपिंग बोर्ड से हम प्रेस कर देते हैं। हल्के से प्रेस करने से देखिए मटरी बन गई है। आप देख सकते हैं क्रैकर भी नहीं जैसा आराम से बन जाएंगे ये। ज़रूर ट्राई करिए। और आपके पास चॉपिंग बोर्ड नहीं है तो कोई भी चकला लेके कर सकते हैं। हल्का सा प्रेस करने से प्रेस हो जाएंगे। इसका थिकनेस दिखाते हैं अब। ऐसे ही रहना चाहिए। बाज़ार में ऐसे ही थिक से बिका जाता है। और इसको बनाने के लिए दूसरा तरीका दिखाते हैं। इस, इसको भी हम पॉलीथीन कवर पे रख के और दूसरे साइड पे फोल्ड करके खोटरी से प्रेस कर दीजिए। फ्लैट बॉटम रहने वाली खोटरी से प्रेस करने से प्रेस हो जाएंगे। थोड़ा सा क्रैक लगेंगे साइड एंड पे। इसको हम एडजस्ट करते हुए बना सकते हैं। चॉपिंग बोर्ड ही थोड़ा सा बेटर रहेगा इनको तलने के लिए। हमने मिडिल हीट पे तेल गरम कर लिया है और इसके अंदर एक एक डालते हुए फ्राई करेंगे। इसका हीट मिडिल हीट पे रहना चाहिए तेल का, तभी परफेक्ट क्रिस्पी बनेंगे ये। धीरे धीरे जैसे जैसे भुने जाएंगे ये ऊपर आने लगेंगे। और हम इसको पलटा लेते हुए क्रिस्पी क्रंची और गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। ये जैसा पकेंगे नीचे बैठ जाने लगेंगे तब समझ सकते हैं अब ये पक गए हैं। और इस पकने बाद हम साइड पे काट देंगे और दूसरी बार ऐसे ही डाल लेते हैं हम। इस बार छः डाल के दिखाते हैं, छः आठ डाल के बना सकते हैं। इसको डालने के बाद साथ ही हिलाना नहीं है वरना ये टूट जाएंगे। ये थोड़ा सा कड़क होने के बाद इसको पलटा लेते हुए क्रिस्पी गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। देखिए यहाँ पे हमने सारे फ्राई कर लिया है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं और उसका क्रंचनेस भी हम दिखाएंगे। ये बहुत क्रंच रहते हैं। एक के जगह चार खा लेंगे। इसको ये टाइट कंटेनर में रख के फिफ्टीन डेज स्टोर कर सकते हैं। इसको तेलुगु में चक्कालू बोलते हैं। ये साउथ इंडियन फेमस recipe है। इसका क्रंचनेस भी सुन सकते हैं आप। यहाँ पे बेकरी में दिखाया जाता है और बहुत टेस्टी रहते हैं। शाम के वक्त टी टाइम में बच्चों को snacks में ज़रूर ट्राई करिए। ऐसे ही मज़ेदार recipe के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching. Allah.